हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है आप सब लोगों का। सो फाइनली आज JKSSB JK police sub inspector का जो है एग्ज़ाम हो गया, बहुत ही स्मूथली जो है कंडक्ट हुआ है। पहले मैं सबसे पहले जेकेएसएसबी को thanks बोलना चाहता हूँ जिन्होंने इतना बड़ा रिक्रूटमेंट जो है आज किया है। बहुत ही अच्छे तरीके से उन्होंने पेपर कंडक्ट किया है विद the supervision of जो उन्होंने कैमरास लगाए थे, सब जगह कैमरास थे, कंट्रोल रूम बनाए थे जेकेएसएसबी ऑफिस में। तो सबसे पहला जो है thanks जाता है जेकेएसएसबी को, और जितने भी सारे उनके जो सुपरवाइजर्स थे, जो भी वहाँ पे पेपर कंडक्ट करवा रहे थे, उन्होंने बहुत ही अच्छे से एग्ज़ाम जो है कंडक्ट किया है। कहीं से भी कुछ भी खबर नहीं आई कि हाँ कहीं पे कुछ सेंटर में प्रॉब्लम हुई है या ये हुआ, कुछ नहीं। पेपर जो है बहुत ही स्मूथली कंडक्ट हुआ है। और बात रही आप सब बच्चों की, अभी सब बच्चों के दिमाग में बहुत सारे क्वेश्चंस जो है वो एराइज हो रहे हैं कि पेपर का क्या लेवल था, फिज़िकल की तैयारी करें या नहीं। तो वो सब चीज़ें जो है इस वीडियो में आपको आ, हर एक चीज़ मैं आपकी जो है क्लियर करने वाला हूँ। तो वीडियो को देखें लास्ट तक। तो आ, स्टार्ट करते हैं कि पेपर का क्या लेवल था क्या नहीं था। तो हम पूरा इसके ऊपर हमने क्या है एक सर्वे करा है। तो अभी मैं आप सो आज इस पेपर में जो जेकेएसएसबी में जो टोटल जो फॉर्म फिल हुए थे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे one lakh thirteen thousand eight hundred sixty one जो है फॉर्म फिल हुए थे। तो उसमें से ninety seven thousand seven hundred ninety three और सेवन हंड्रेड नाइन्टी थ्री बच्चे जो है इसमें अपेयर हुए, मीन्स की eighty five percent, eighty five point ninety five percent जो है इसमें बच्चा जो है अपेयर हुआ है, राइट। तो ये जेकेएसएसबी ने अपनी तरफ से जो है आ, क्या बोलते हैं मैसेज जो है इन्होंने जारी करा है कि इतना बच्चा जो है इसमें अपेयर हुआ है, राइट। की भी आपको अभी तक पहुंच चुकी है, तो मैं आपको पूरा इसका बताऊंगा कि किस तरह से आपको इसकी फ़िज़िकल की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। तो पूरा हम इसका डिटेल में आ, क्या बोलते हैं डिटेल से डिटेल में मैं आपको पूरा समझाऊंगा कि क्या है इसमें, आपको कितने बच्चे जो है इसमें आपको फ़िज़िकल में बुलाए जाएंगे, कितने नहीं बुलाए जाएंगे। तो ये आपका रहा यहाँ पे जो आपकी टोटल नंबर ऑफ़ वैकेंसीज़ हैं, यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ़ वैकेंसी जो है ये आपको पता है ट्वेल्व थाउजेंड और सॉरी ट्वेल्व हंड्रेड वैकेंसी है। उसमें ओपन जो है वो सिक्स हंड्रेड है, एससी की जो है वो नाइन्टी सिक्स है, एसटी की वन ट्वेंटी है, ओएससी की फोर्टी एट है, एएलसी आईबी की फोर्टी एट है, आरबीए की वन ट्वेंटी है और पीएसपी की फोर्टी एट है और ईडब्ल्यूएस की कितनी है आपकी है फोर्टी एट, राइट। तो अब बात करते हैं कि कैंडिडेट्स जो है वो कितने बुलाने हैं फिजिकल के लिए, क्योंकि इसमें इंटरव्यू तो नहीं है। तो सबसे पहले बात करें आपकी जो इसमें रेशो ली जा रही है वो ली जा रही है एक पोस्ट के ऊपर जो है वो छः कैंडिडेट को बुलाया जाएगा। तो मींस अगर हम देखें कि आ, क्या बोलते हैं ओपन मेरिट में किस कितने कैंडिडेट बुलाए जाएंगे, तो सिक्स को सिक्स हंड्रेड के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास थर्टी सिक्स हंड्रेड जो है कैंडिडेट जो है वो सिर्फ ओपन का बुलाया जाएगा।
वैसे ही एससी को भी आप सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करें नाइन्टी सिक्स के साथ, इसमें इतने बुलाए जाएंगे। तो हम टोटल कैंडिडेट दे देखते हैं कितने कैंडिडेट जो है इसमें बुलाए जाएंगे। आप सिंपल ट्वेल्व हंड्रेड को, ट्वेल्व हंड्रेड टोटल वैकेंसी है तो ट्वेल्व हंड्रेड को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ट्वेल्व सिक्स हमारा कितना होता है, सेवेंटी टू हंड्रेड, राइट। तो सेवेंटी टू हंड्रेड जो है टोटल कैंडिडेट जो है वो फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। बाकी आप अपने अपनी कैटेगरी में निकाल सकते हो कि कितने कैंडिडेट्स आपके यहाँ पे बुलाए जाएंगे, राइट। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि ओपन में क्या आपका सेफ स्कोर रहेगा, ठीक है, कितने कैंडिडेट जो हैं, कितना जिनका स्कोर हो रहा है उनको फिजिकल की तैयारी करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ऐसी वगैरह, तो सब हम डिस्कस करेंगे। तो उससे पहले हम जो आज पेपर हुआ है तो पेपर की थोड़ी सी हम क्या करेंगे, डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या पेपर था, लेवल क्या था उसका। बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं कि बहुत ही ईजी पेपर था, कुछ बच्चे कह रहे हैं बहुत ही डिफिकल्ट पेपर था और कुछ कह रहे हैं मॉडरेट है। तो ये हर बार ऐसा ही होता है। तो अब मैं आपको पूरा इसका पेपर के बारे में बताता हूँ कि क्या पेपर रहा है। सो ये र, सो ये रहा आज का पेपर। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि पेपर में आपको पता ही होगा कि टोटल आपके जो थे वन ट्वेंटी क्वेश्चंस थे, राइट। वो आपको टू दो घंटे का इसमें जो है टाइम दिया गया था, राइट। तो उसके बाद बात करें कि हर एक क्वेश्चन जो था वो वन पॉइंट टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था। और याद रखना zero point two five negative marking नहीं थी इसमें। इसमें जो नेगेटिव मार्किंग है आपकी zero point three one two five, ये नेगेटिव मार्किंग है, इस चीज़ का ध्यान रखना। Zero zero point three one two five आपका हर एक गलत क्वेश्चन का, गलत क्वेश्चन होगा उसका कितना मार्क्स जो है कटेंगे, zero point three one two five जो है इसमें मार्क्स आपके कटेंगे, राइट। तो अब हम थोड़ा सा पेपर को देखते हैं कि पेपर के जो क्वेश्चंस थे क्या लेवल था पेपर का, राइट। तो इसमें एक सौ बीस क्वेश्चन है, राइट। तो जैसे सबसे पहला जो क्वेश्चन है आप देख सकते हैं, ए, ए सीरीज है, रीजनिंग का क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन आया था, राइट। और एक और चीज़ मैं आपको गाइस जो बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है वो बता दूं। जैसा कि आपको पता है कि Nucleus of Knowledge Academy ने मोस्टली हमारे जो है एम सी क्यूज़ बॉयल बॉल ही हमारे जो है ऐप के ऊपर हमने बुकलेट्स डाली होती हैं और पीडीएफ जो थ्योरी पोर्शन है वो फ्री ही होता है टेलीग्राम पे। तो एम सी क्यूज़ पोर्शन जो है उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे निकलते रहते हैं। अकाउंट असिस्टेंट में भी बहुत क्वेश्चन जो हमारे मीन्स कि एटी टू नाइन्टी परसेंट जो है एम सी क्यूज़ से निकला है। और इस सब इंस्पेक्टर में जिस बच्चे ने भी हमारा जो एम सी क्यूज़ है और ख़ासकर जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट जो हंड्रेड एम सी क्यूज़ बनाए हैं, राइट, जिस बच्चे ने वो हंड्रेड एम सी क्यूज़ पढ़े थे तो उस बच्चे का ये पेपर जो है बहुत ही अच्छा हुआ, क्योंकि इस पेपर में जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन के जो क्वेश्चंस हैं वो बहुत सारे क्वेश्चन जो है J and K reorganisation act के पूछे गए हैं instead of Indian polity. Indian polity के एक दो क्वेश्चन पूछा गया, maximum J and K reorganisation act 2019 के क्वेश्चन पूछे गए। और जिन बच्चों ने हमारा हंड्रेड एम सी क्यूज़ जो क्वेश्चन पढ़े सब उधर से ही निकले हैं, तो उनके लिए बहुत ही अच्छा, मुझे बहुत सारे फ़ोन कॉल्स भी आ चुके हैं कि सर आपके जो एम सी क्यूज़ थे बहुत ही हेल्पफुल रहे हैं और बहुत सारे बच्चों के जो है जैसे जूनियर असिस्टेंट की बात करें उसमें भी उनको बहुत हेल्प हुई है, राइट। अब जैसे फर्स्ट क्वेश्चन था, इजी क्वेश्चन था, डिफ़िकल्ट नहीं था। आ, अब बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन जो है, ये सिंपल आपका ईमेल के ऊपर क्वेश्चन आया, ये भी क्वेश्चन जो है डिफ़िकल्ट नहीं है। जैसे थर्ड क्वेश्चन है इंग्लिश पे है, ये भी ठीक क्वेश्चन है। उसके बाद फोर्थ क्वेश्चन की बात करें, ये क्वेश्चन भी जो है इजी है। जैसे इसमें पूछा हुआ है कि साइंस, स्टडी, स्पोर्ट, प्लेजर जो है पेमेंट वगैरह जो भी है रादर, तो वो उसको एमेच्योर कैटेगरी में आता है। और मैं इसमें मीन्स कि मोस्टली जो है जो क्वेश्चन थोड़े डिफिकल्ट हैं उस पर बात करूँगा। अब जैसे ये रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट का क्वेश्चन है, ये सिंपल क्वेश्चन आया है, ये हमारे आपको एमसीक्यूज़ में मिल जाएगा। उसके बाद सिक्स क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी सिंपल क्वेश्चन है, राइट। उसके बाद बात करें सेवेंथ क्वेश्चन की, राइट, तो सेवेंथ क्वेश्चन भी आ, देखा जाए तो इजी ही बोल सकते हैं। अब कुछ बच्चों को जिन्होंने नहीं पढ़ा होगा उनके लिए थोड़ा सा मॉडरेट हो जाएगा, अदरवाइज जो है ये सिंपल क्वेश्चन है। एट्थ क्वेश्चन कंप्यूटर का मॉडरेट लेवल आ गया, आपको कंप्यूटर पे आ गया, राइट। एमसीक्यू मीन्स की की तो आपने इस टाइम पे देख ही ली होगी। ये आपका क्वेश्चन आ गया करंट अफेयर पे, राइट। जिन्होंने करंट अफेयर किया होगा उनके लिए क्वेश्चन तो ये ईजी ही रहेगा। उसके बाद आ गई बात मैथ्स। तो इस पेपर में जो आपकी मीन्स की इन और आउट जो करेगा वो आपके कौन से सेक्शन रहेंगे, मैथ, रीजनिंग, राइट। मैथ और रीजनिंग जिनका मीन्स कि सपोज अगर इसमें बीस क्वेश्चन आ रहे हैं, तीस क्वेश्चन आ रहे हैं, जिनके नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन मैथ और रीजनिंग के वो तो अंदर ही अंदर होंगे, राइट। इसमें तो ये मैथ क्वेश्चन, मैथ का क्वेश्चन आ गया है, तो इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, जिन्होंने मैथ की प्रैक्टिस करी है उनके लिए ईजी है। उसके बाद ये पॉलिटी पे क्वेश्चन आ चुका है, जो आपका इलेवेंथ क्वेश्चन है, माउंट बैटन जो सॉरी हाँ माउंट बैटन प्लान जो था, राइट, थर्ड जब पाकिस्तान को बाहर निकाल दिया गया था उसमें असेंबली में से, तो कितनी सीट्स आ गई थी। तो ये क्वेश्चन भी इतना डिफिकल्ट नहीं है बच्चों के लिए जिन्होंने तैयारी करी है अच्छे से। उसके बाद फिर से जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन पे सेकंड क्वेश्चन देखने को मिल गया, राइट, ये भी सिंपल क्वेश्चन है जिन्होंने पढ़ा है। उसके बाद ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है, इसको हम डिफ़िकल्ट कैटेगरी में डाल देंगे, राइट राइट। उसके बाद आ गया आपके पास इंग्लिश का सिंपल आपको सनोनिम पूछा गया है, फोर्टीन्थ क्वेश्चन। उसके बाद बात करते हैं हमारे पास ये पूछ गया है इकोनॉमी का क्वेश्चन आ गया है। इस क्वेश्चन को भी हम क्या बोलेंगे, मॉडरेट लेवल, जिसमें आपको पूछा गया है जो भी हमारे पास machinery machinery work plants means की increase the economic productivity potential वो क्या करता है, तो ये क्वेश्चन जो है ये ठीक मॉडरेट लेवल का है। फिर आपके पास फिर से आपके पास पॉलिटी का क्वेश्चन आ गया, सेकंड क्वेश्चन। तो ये प्रेसिडेंट जिसने पढ़ा होगा तो मज़े से ये इस क्वेश्चन को आराम से कर लेगा, और जिसने नहीं पढ़ा होगा उसके लिए तो ये डिफ़िकल्ट रहेगा, राइट। अब बात करते हैं सेवनटीन्थ क्वेश्चन। तो सेवनटीन्थ क्वेश्चन जो है ये भी आपका मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है। उसके बाद एटीन्थ क्वेश्चन जो है, तो एटीन्थ क्वेश्चन ईजी क्वेश्चन है, सिंपल न्यूज़पेपर पूछे गए हैं, पेपर्स पूछे गए हैं, Commonweal and New India, right. उसके बाद नाइनटीन क्वेश्चन फिर से बात आ गई रीजनिंग, जिसके रीजनिंग अच्छी है वो मज़े से ये क्वेश्चन कर लेगा, इतना डिफिकल्ट क्वेश्चन नहीं है। उसके बाद कोप, ये करंट अफेयर पे क्वेश्चन पूछ गया है। उसके बाद हिमाद्री, जिसने रॉक्स पढ़े हैं जो ग्रेटर हिमालयाज़ हैं वो सेडिमेंट्री रॉक्स होते हैं, इग्नियस होते हैं, मेटामॉर्फिक, ये क्वेश्चन भी सिंपल क्वेश्चन है। तो बात करें कि पेपर, पेपर ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं था। हाँ, पेपर को आप बोल सकते हैं कि आपका ईजी टू मॉडरेट पेपर था, राइट। क्या था? Easy to moderate. Difficult paper उन बच्चों के लिए था जिन्होंने पढ़ा नहीं है, राइट, जिन्होंने बिल्कुल पढ़ा नहीं है उनके लिए डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था। अगर जिसने तैयारी करी है उसके लिए तो कुछ पेपर जो है मॉडरेट लेवल का हम बोल सकते हैं। अभी मैं बताता हूँ कि इसमें क्या क्वेश्चन जो है वो डिफ़िकल्ट, जैसे अब ये करंट अफेयर में से आया, जिसने करंट अफेयर पढ़ा है वो मज़े से क्वेश्चन कर लेगा, जिसने नहीं पढ़ा वो करंट अफेयर में से क्वेश्चन नहीं निकाल पाएगा। उसके बाद ये क्वेश्चन जो है कम्युनिकेशन पे आया, जिसने कम्युनिकेशन टॉपिक्स पढ़े हैं उसके लिए ईजी क्वेश्चन है, अदरवाइज ये डिफिकल्ट क्वेश्चन आ गया। उसके बाद final authority making laws in India, तो जिसने कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ा है वो मज़े से इसका क्वेश्चन का आंसर कर देगा, पार्लियामेंट, राइट। उसके बाद साइंस, अब पूछा है सिंपल क्वेश्चन है, केमिकल चेंज, ये जो आपको यहाँ पे चार प्रोसेस दिए हैं तो किसमें केमिकल चेंज जो है देखने को मिलती है। अगेन ये जो क्वेश्चन है it's a difficult question for जो सिंपल स्टूडेंट है उनके लिए ये वाला डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है। हाँ, जो बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं बच्चे उनके लिए तो ईजी क्वेश्चन है और लेंथी क्वेश्चन है। और एक और चीज़ बता दूँ, पेपर जो था लेंथी पेपर था, राइट, पेपर लेंथी था। उसके बाद अब आ गया फिर से इंग्लिश पे क्वेश्चन आ गया, उसके बाद आ गया करंट अफेयर, फिर से करंट अफेयर अफेयर पे क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद रीजनिंग का question, very simple question, right. Then next question again math के ऊपर क्वेश्चन, सिंपल क्वेश्चन नहीं है ये, ठीक है, थोड़ा सा टेढ़ा क्वेश्चन पूछा गया था यहाँ पे। उसके बाद रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया आपको थर्टी क्वेश्चन, ठीक है, सेवन थर्टी वन वाला, ये वाला इजी क्वेश्चन है। अगेन ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इसको हम मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन बोल सकते हैं क्योंकि मोस्टली बच्चों को जो है भूल जाता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कितनी स्टेट में से पास होता है, जो आपको पता ही है एट स्टेट में से पास होता है। अभी तक आपने आंसर की में इसका आंसर देख ही लिया होगा। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर आपका वेस्ट बंगाल में से पास होता है, तो इजी क्वेश्चन था। Then Kalinga war, जिसने हिस्ट्री पढ़ा है वो मज़े से आंखें बंद करके इसका क्वेश्चन का आंसर दे देगा। अगेन थर्टी फोर क्वेश्चन जो है इजी क्वेश्चन है, राइट। सिक्सटीन लोकसभा इलेक्शन में कौन जीता था, कौन प्राइम मिनिस्टर बना था। देन हाँ ये क्वेश्चन आ गया करंट अफेयर्स पे, और मोस्टली ये क्वेश्चन जो है बच्चों ने स्किप किया होगा, राइट। थर्टी फाइव क्वेश्चन को डिफिकल्ट कैटेगरी में हम डालते हैं। Then Gandhara school of art, ancient history का क्वेश्चन पूछ गया, आप जिसने एंशिएंट हिस्ट्री अच्छे से पढ़ी है उसके लिए क्वेश्चन जो है वो मज़े से हो जाएगा। देन नेक्स्ट आ गया political party belongs to Kerala. ये क्वेश्चन थोड़ा सा डिफिकल्ट है, अब जिन बच्चों ने केरला के बारे में पढ़ा ही नहीं है, जिन्होंने सुना नहीं है, तो वो मोस्टली क्वेश्चन जो है ये वाला स्किप कर देंगे। देन थर्टी एट क्वेश्चन जो है वो आपका आ गया मैथ्स के ऊपर, राइट। तो इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल परसेंटेज दी है यहाँ पे, तो आपने वैल्यू निकालनी है, प्राइस ऑफ सोफ़ा निकालनी है। देन आपका स्वच्छ भारत पे क्वेश्चन आया है, तो ये क्वेश्चन भी जो है सिंपल क्वेश्चन है, इतना ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है। करंट अफेयर्स बहुत अच्छा पूछा हुआ है इस बार पेपर में, बहुत पेपर का लेवल भी बहुत अच्छा था, अच्छा क्वेश्चन पूछे गए हैं। ये नहीं है इस बार कि क्वेश्चन जे के एस एस बी जो है पेपर तो हर बार अच्छा ही सेट करती है, no doubt. Then again communication के ऊपर क्वेश्चन आ गया। अब जिसने कम्युनिकेशन पढ़ा नहीं है उसके लिए तो डिफिकल्ट है, अदरवाइज क्वेश्चन जो है ये कॉमन सेंस से भी आप क्वेश्चन कम्युनिकेशन वाले कर सकते थे। देन फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन जो है ह्यूमन एच डी आई का, अब जिसने एच डी आई को अच्छे से पढ़ा उसके लिए क्वेश्चन जो है ईजी है, राइट। तो इसको हम मॉडरेट कैटेगरी में डालेंगे, राइट, क्योंकि इसमें आ, बताना है कि कौन सा सही है। One of the following is the H D I index में जो है इंक्लूड होता है। देन अगेन क्वेश्चन जो है आपका सोशल जस्टिस पे, इस क्वेश्चन को हम जो है डिफ़िकल्ट में डालते हैं। मोस्टली बच्चों ने ये वाला क्वेश्चन जो है स्किप किया होगा, राइट। ये डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आ गया आपका। तो उसके बाद आ गया Karakoram ranges, very easy question. Karakoram ranges कहाँ पे है, बहुत ईजी क्वेश्चन है ये। उसके बाद आ गया प्योर वाटर जो है उसका सरफेस टेंशन किसका मिक्स करने से आपका सरफेस टेंशन जो है वो इंक्रीज होता है। साइंस का क्वेश्चन है, सिंपल क्वेश्चन है अब साइंस बच्चों के लिए। देन कंप्यूटर के पूछ ही लिया कि मार्कअप लैंग्वेज जो है उसमें हम क्या यूज़ करते हैं, तो ये भी इतना खास क्वेश्चन नहीं है, राइट। देन फोर्टी सिक्स क्वेश्चन जो है इसको हम थोड़ा सा जो है मॉडरेट क्वेश्चन बोलेंगे, क्योंकि स्टेटमेंट बहुत लंबी लंबी डाली है, बच्चे जो है स्टेटमेंट में कंफ्यूज हो जाते हैं, राइट। तो ऐसे अदरवाइज देखा जाए ये भी कॉमन सेंस के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन है। उसके बाद फिफ्टी फर्स्ट वाला क्वेश्चन है, one caste one religion and one god. अब बात वही आ गई, जिसको ये याद होगा तो वो मज़े से इस क्वेश्चन को कर देगा, और जिसको भूल गया होगा उसके लिए डिफिकल्ट क्वेश्चन हो गया, राइट। तो फोर्टी सेकेंड सेकेंड क्वेश्चन की बात करते हैं, ये भी केसरी और मराठा, ये तो सबको पता है। उसके बाद fifty second question, Mount Everest highest peak जो है वो कहाँ पे पाई जाती है, तो ये क्वेश्चन भी इजी है। उसके बाद आ गया बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन, अगेन जिसने कम्युनिकेशन अच्छे से पढ़ा वो तो मज़े से कर लेगा और कॉमन सेंस पर लगा के भी इसमें से निकाल सकता है और कुछ बच्चों के लिए डिफ़िकल्ट रहेगा। Then fifty third question is economic sorry English पे क्वेश्चन पूछा अंडरनम पे, राइट। अब कुछ बच्चों की इंग्लिश जो है वो बहुत ही वीक होती है और कुछ की ईजी होती है। Then I P V six version का इन्होंने पूछा है कि कितनी बिट्स होती हैं। Then J and K reorganisation act पे पूछा है कि कितनी सेक्शंस है उसमें, कितने शेड्यूल हैं, राइट। तो ये क्वेश्चन भी इजी है, राइट, हमारे एम सी क्यूज़ में से निकला हुआ है ये क्वेश्चन। उसके बाद आ गया टू थाउजेंड फर्स्ट में फर्स्ट स्मोक टावर जो है करंट अफेयर में पूछा गया है क्वेश्चन, तो ये कहाँ पे लगाया गया है, तो वो दिल्ली में लगाया गया है। उसके बाद अगेन जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन पे क्वेश्चन पूछा गया है कि जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन में कितने मेंबर्स जो है लेजिस्लेटिव असेंबली में हैं, राइट। अब वही बात आ गई जिसने J and K reorganisation act पढ़ा है अच्छे से उसके लिए पेपर बहुत ईजी है, अब जिसने नहीं पढ़ा है उसके लिए पेपर जो है वो डिफ़िकल्ट बन गया है, राइट। इसलिए मैंने बोला कि पेपर आपका जो है ईजी टू मॉडरेट है। देन फिर से आपका आ गया कि आइस को मेल्ट करने के लिए हम कौन सा इसमें से यूज़ करते हैं, सॉल्ट, यूरिया, बोरिक एसिड, तो ये तो ईजी ही है, साइंस का क्वेश्चन है सॉल्ट। अगेन रीजनिंग के ऊपर क्वेश्चन आ गया, इसका आंसर नॉर्थ आपने सबने निकाल ही लिया होगा अभी तक, तो रीजनिंग जिसकी अच्छी है वो आराम से कर लेगा। तो देखा जाए कि क्वेश्चन जो थे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन नहीं थे, मोस्टली क्वेश्चन जो थे मॉडरेट लेवल के थे और लेंथी क्वेश्चन थे, राइट। क्योंकि पेपर में क्या होता है आपके पास टाइम लिमिटेड होता है, बट क्वेश्चन जब लेंथी हो जाता है बच्चा जो है उसमें टाइम बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, लेंथी क्वेश्चन थे। और fifty second question, fifty seventh question है, फिर से डायरेक्शन के ऊपर आया है। उसके बाद जीडीपी का, इसको हम बोलेंगे डिफ़िकल्ट क्वेश्चन, ठीक है, एनालिटिकल क्वेश्चन आ गया। उसके बाद फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन जो है ये भी मॉडरेट में डाल देते हैं इसको, ठीक है, क्योंकि अब क्वेश्चन जो है ये एनालिटिकल क्वेश्चन है। फिर फिर से जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन जो है सिक्योर्ड के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन जो है आ, ये मॉडरेट लेवल में डाल देते हैं, जिसकी इकोनॉमी अच्छी होगी वो मज़े से क्वेश्चन कर लेगा। बायोमैग्निफिकेशन, ये कल ही हमने टेलीग्राम क्यूज़ में दो क्वेश्चन डाले थे, बायोमैग्निफिकेशन और बायो अकमुलेशन का क्या मतलब है, और वही क्वेश्चन आज आपको पेपर में देखने को मिल गया। तो बायोमैग्निफिकेशन क्या होता है, तो वो क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन जो है आपका सिंपल क्वेश्चन है अबायोटिक कंपोनेंट। उसके बाद central laws applicable to the UT territory, again आपका जो है जे एंड के रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के ऊपर क्वेश्चन आ गया, शेड्यूल के ऊपर। Sixty nine question Montreal protocol, very easy question, ozone layer, listening communication पे क्वेश्चन आ गया, राइट। ये बच्चे जो कम्युनिकेशन पे है मोस्टली बच्चे जो है क्वेश्चन जो है आ, गलत करके आए होंगे, क्योंकि इसके आंसर जो है वो सेम सेम ही लगते हैं। फिर सिक्सटी सेकेंड सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन जो है वो आपका इंग्लिश के ऊपर सनोनिम्स के ऊपर आ गया। ओजोन में पूछा गया है कि उसमें कितने एटम होते हैं? तो ओजोन आपको सबको पता ही होगा, ओ थ्री मॉलिक्यूल होता है तो उसमें तीन एटम जो है प्रेजेंट होते हैं। रिवर गोदावरी कहाँ से निकलती है? वेरी इजी क्वेश्चन, रिवर के ऊपर क्वेश्चन आ गया। कॉटन के ऊपर देखो कितना लंबा क्वेश्चन बना दिया गया है, सिंपल क्वेश्चन था ब्लैक सॉइल और कॉटन, राइट, बट क्वेश्चन को क्या कर दिया, इतना लंबा कर दिया जिसमें आपका जो है टाइम कंज्यूम हो जाए, बट क्वेश्चन जो था वेरी इजी क्वेश्चन था। उसके बाद सिक्सटी एथ क्वेश्चन जो है तो वो पूछा गया है कि फॉल्स क्या है नॉन कॉपरेशन के बारे में, मूवमेंट के बारे में। तो सारा क्वेश्चन अब जिसको नॉन कॉपरेशन का हर एक चीज़ पता होगी तो वो इस क्वेश्चन को कर पाएगा, अदरवाइज क्वेश्चन मुश्किल हो जाएगा उसके लिए। तो इसको हम डाल देते हैं डिफ़िकल्ट में। ईवीएम की फुल फॉर्म पूछी गई है, वेरी इजी क्वेश्चन, ये तो आप न्यूज़ में सुनते ही रहते होंगे। तो सेवेंटी फोर्थ क्वेश्चन जो है वो रीजनिंग का क्वेश्चन आ गया। तो उसके बाद आपका आ गया यहाँ पे साइलॉगिज्म, तो सेवेंटी सेवन साइलॉगिज्म, जिसका साइलॉगिज्म ईजी मतलब कि अच्छा है, तो साइलॉग्स जो है इतना डिफ़िकल्ट नहीं पूछा गया है, सिंपल ही पूछा गया है। साइलॉग्स मॉडरेट लगा लो आप इसको। सेवेंटी एथ क्वेश्चन, ये क्वेश्चन डिफ़िकल्ट में डालते हैं कि उड़ीसा में महात्मा गांधी जी को किसने बुलाया था फर्स्ट टाइम नाइनटीन ट्वेंटी वन में, राइट। Then seventy fifth question जो है राज्यसभा की जो फुल टर्म मेंबरशिप होती है कितने ईयर्स की होती है, तो इजी क्वेश्चन आ गया। फिर एमएसजी की फुल फॉर्म क्या होती है, इसको हम डिफ़िकल्ट क्वेश्चन में डाल देते हैं क्योंकि एमएसजी की फुल फॉर्म मोस्टली बच्चों को नहीं पता होगी। फिर उसके बाद आ गया आपका seventy six question identify the error, ठीक है, moderate. Eighty question is very easy, जिसमें पूछा गया है कि which is the odd one out of among the images, very easy question, right. तो सेवेंटी सेवन क्वेश्चन तो हमने देख ही लिया, साइलॉग्स का क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, राइट। तो अब नेक्स्ट चलते हैं एटी वन। तो एटी वन क्वेश्चन जो है वो पूछा गया है सॉफ्ट का क्या मतलब है, ये क्वेश्चन हम डाल देते हैं डिफ़िकल्ट कैटेगरी में। अभी तक आपने इसका आंसर देख ही लिया होगा। उसके बाद एटी फिफ्थ क्वेश्चन जो है what is the meaning of miscommunication, अब इसमें आप ऑप्शन देख सकते हैं, राइट। तो ऑप्शन जो है मोस्टली सेम सेम ही लगेंगे, तो इसको भी हम मॉडरेट कैटेगरी में डालेंगे। अब बात करते हैं C N G, very easy question, C N G की फुल फॉर्म पूछी हुई है, राइट। उसके बाद एटी सेकेंड, एटी सेकेंड क्वेश्चन है रैम का क्वेश्चन। देखो बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, बट कर दी कर किया क्या है, ऑप्शंस इतने लंबे लंबे डाल दिए हैं जो कि इस क्वेश्चन को क्या बना देगा, मॉडरेट लेवल का, राइट। उसके बाद एटी सेवेंथ क्वेश्चन जो है very easy question, blood pressure जो है उसके लिए हम कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं मेजर करने के लिए। देन कैट फिशेज जो है इंडियन रिवर्स में वो एक्सटिंक्ट क्यों हो रही है वो पूछा गया है एटी थर्ड क्वेश्चन। ये क्वेश्चन जो है इसको हम डिफिकल्ट में डालते हैं, मोस्टली बच्चे इसमें ओवर एक्सप्लॉयटेशन और हैबिटेट लॉस के बीच में कंफ्यूज कंफ्यूज होंगे। तो अभी तक आपने आंसर देख लिया होगा इसका, हैबिटेट लॉस जो है वो आंसर आएगा। एटी एट क्वेश्चन जो है आ, आपका आ गया कहाँ से, इंग्लिश के ऊपर से क्वेश्चन आ गया, राइट। एरर पे क्वेश्चन पूछा गया है। उसके बाद बात करते हैं एटी फोर्थ क्वेश्चन की, ट्रिपल बॉटम थ्योरी क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा डाइसी क्वेश्चन है। इसमें एटी फोर्थ क्वेश्चन जो है मे बी आपने आंसर देखा होगा, बट ये इनकरेक्ट क्वेश्चन है क्योंकि थ्री पी जो हमारे पास होते हैं वो होता है planet prosperity and the people. Three P की फुल फॉर्म क्या होती है? Planet prosperity and the people. तो ये क्वेश्चन थोड़ा सा गलत लग रहा है, आप देखते हैं जेके एस एस बी क्या करती है। उसके बाद सार्स कोविड टू वेरिएंट जो था वो आपको सबको पता कौन सा को वेरिएंट था, तो ओमिक्रॉन था जो अभी चल रहा था, राइट। तो इजी ही क्वेश्चन है, करंट अफेयर्स पे पूछा गया। ये क्वेश्चन जो है इसको हम डिफिकल्ट कैटेगरी में डालते हैं। रिमोट सेंस सर्वर पूछा गया है ईमेल क्लाइंट के लिए, जो कि आपका एस एन एम पी होता है। उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ लेबर ने लॉन्च की है अनऑर्गेनाइज सेक्टर के लिए ट्वेंटी वन एक ऐप, तो वो कौन सी ऐप है, राइट। ऑनलाइन पोर्टल खोला गया है। तो ये क्वेश्चन जो है डिफिकल्ट में डालते हैं क्योंकि करंट अफेयर से है। उसके बाद नाइन्टी फाइव क्वेश्चन अगेन कहाँ से आ गया, J and K reorganisation act के ऊपर क्वेश्चन आ गया। नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन जो है full form glass full of water, अच्छा इंग्लिश पे पूछा गया है कि फुल ऑफ वाटर जो ग्लास है ये कौन सा क्लास है, राइट। ये क्वेश्चन डिफिकल्ट में डालेंगे, मोस्टली बच्चे जो हैं इंग्लिश में वीक होते हैं तो उनके लिए मुश्किल क्वेश्चन है और मोस्टली बच्चों ने ये पढ़ा ही नहीं होगा, क्लासेस पढ़े ही नहीं होंगे। तो और पेपर जो था थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड सेट किया हुआ है। मोस्टली बच्चे हिस्ट्री, पॉलिटी, इंडियन पॉलिटिक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा उन्होंने जोर डाला हुआ था, जोग्राफी पे डाला हुआ था, बट सिंपल क्वेश्चन निकल के और J and K reorganisation act जिन्होंने अच्छे से पढ़ा होगा वो इस पेपर में बाजी जो है मार जाएंगे, राइट। नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन पूछा गया है, डिफिकल्ट कैटेगरी में हम डालेंगे कि ऑनलाइन जो डिस्कशन होता है ग्रुप का उसको हम किस कैटेगरी में डालते हैं। नाइन्टी सेवेंथ क्वेश्चन जो है ये थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन था, एनालॉगी रीजनिंग के ऊपर क्वेश्चन आया, तो इसका आंसर जो है सेवनटीन आंसर है। इसमें करना क्या था आपने, ये थ्री फोर्टी फाइव जो था इन सब डिजिट को प्लस करना तो ट्वेल्व आना था, तो वैसे ही आपने वन सेवेंटी नाइन को प्लस करना तो सेवनटीन आंसर आना था। तो मोस्टली बच्चे इस क्वेश्चन में जो थे फंस गए थे, तो इसका सेवनटीन आंसर है, तो ये डिफिकल्ट क्वेश्चन आ गया। उसके बाद ये कम्युनिकेशन पे क्वेश्चन आया, फिर अगेन आपका जो है आ, हाँ constitution of India very easy question आया कि कब अडॉप्ट हुआ था। देन नाइन्टी एथ क्वेश्चन जो है आ, इसको हम डालेंगे मॉडरेट लेवल कैटेगरी में। पूछा गया है कि जब हमारी रेनफॉल होती है, जब वो माउंटेन के साथ टकराती है, अब जिसने क्लाइमेट में रेनफॉल टॉपिक अच्छे से पढ़ा होगा उसके लिए तो बहुत इजी क्वेश्चन है, और मोनली बच, मेनली बच्चे जो हैं बीच में कंफ्यूज हो जाते हैं, राइट। तो मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है नाइन्टी एट, राइट। उसके बाद बात करते हैं, आपके पास क्वेश्चन आ गया ninety nine, traffic directing functions, इसमें बच्चे फंस गए हैं, इसको हम डिफ़िकल्ट कैटेगरी में डालते हैं, तो इसका आंसर आपने देख ही लिया होगा अभी तक, रूटर्स है। हंड्रेड क्वेश्चन जो है इजी क्वेश्चन है, जिनका मैथ स्ट्रॉन्ग है, अदरवाइज इसको हम मॉडरेट कैटेगरी में डालेंगे।
राइट। उसके बाद फिर से आपके पास क्या आ गया, food chain, very easy, dead organism के ऊपर फूड चेन आई है, तो डेड ऑर्गेनिज्म हमारी जो फूड चेन होती है that is saprophytic food में। सारे क्वेश्चन जो है मैक्सिमम क्वेश्चन हमारे जो MCQs हैं वहाँ से निकल रहे हैं। ये जैसे आपके इन्वायरमेंट के क्वेश्चंस हों, आपके रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के हों, साइंसेस के हों, सारे क्वेश्चन मैक्सिमम वहाँ से आपके निकल रहे हैं। अब रीजनिंग के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये भी इतना डिफ़िकल्ट क्वेश्चन हम जैसे बोलें वो तो क्वेश्चन है नहीं, मज़े से बच्चा इसको निकाल सकता है क्वेश्चन। अब बात करते हैं 102 क्वेश्चन की, तो 102 क्वेश्चन जो है इसमें पूछा गया है कि whom would you choose as a recipient of a message. ये क्वेश्चन डिफ़िकल्ट है, बच्चे इसमें मोस्टली बच्चे जो है फंस चुके हैं, फंस गए थे। और 106 क्वेश्चन जो है अगेन कम्युनिकेशन के ऊपर क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन भी आपका क्या है, मॉडरेट लेवल का है। 103rd question, right, easy question, very easy question. 107th question is a moderate, computer पे क्वेश्चन पूछा गया है कि बोर्ड जो होता है हमारा बेसिकली एक्सपेंशन बोर्ड होता है, डिफिकल्ट है। अब ये जो ब्लड रिलेशन था वन पॉइंट टू फाइव मार्क्स का क्वेश्चन का बहुत ही लेंथी था, राइट। इसमें आंसर आपने देख ही लिया होगा अभी तक, एफ जो था सिस्टर इन लॉ था, लेंथी क्वेश्चन था और इस क्वेश्चन में बच्चे जो हैं उनका थोड़ा सा दिमाग सटक गया है। तो अब जिसने तो रीजनिंग करी होगी तो उसके लिए क्वेश्चन तो ये ईजी है, राइट। अदरवाइज जो अभी नए नए बच्चे आए हैं उनके लिए क्वेश्चन जो है वो ये डिफ़िकल्ट क्वेश्चन था, राइट। रीजनिंग का क्वेश्चन भी सिंपल क्वेश्चन नहीं था, ये डिफ़िकल्ट क्वेश्चन है। अब ये फिर से एवरेज के ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है, again one one three IP address question, very easy question है कंप्यूटर का। उसके बाद बात करते हैं one zero nine period of transition from childhood to adulthood, जो कि आपको पता ही एडोलसन होता है, तो ये क्वेश्चन भी आपका मॉडरेट लेवल का है। उसके बाद बात करते हैं वन हंड्रेड टेन क्वेश्चन की, तो लेंथ पूछी गई है एसी की, ये भी क्वेश्चन इजी है, तो सी क्वेश्चन सी आंसर था इसका। उसके बाद वन हंड्रेड फोर्टीन इम्प्लिसिट वाला क्वेश्चन, स्टेटमेंट अजम्पशन दी है, तो ये क्वेश्चन जो है मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक। उसके बाद अगेन आपका J and K reorganisation act, तो J and K reorganisation act जो है वन हंड्रेड इलेवन क्वेश्चन जो है जिसने पढ़ा है उसके लिए बहुत ईजी क्वेश्चन है, और अदरवाइज ऐसे भी ये ईजी क्वेश्चन था। देन अगेन आपका जो है साइलॉक्स के ऊपर क्वेश्चन आया है, तो बात करें साइलॉक्स की, सिंपल है, जिसने पढ़ा है साइलॉक्स सिंपल क्वेश्चन है, डिफिकल्ट नहीं है। वन हंड्रेड एटीन क्वेश्चन जो है ये डिफिकल्ट क्वेश्चन है मैथ का, राइट, डिफिकल्ट क्वेश्चन है मैथ का ये, और जिनको मैथ आता भी है उनके लिए भी थोड़ा लेंथी क्वेश्चन हो गया था ये, तो इसको क्वेश्चन को भी हम क्या करेंगे, मॉडरेट लेवल में हम इस क्वेश्चन को डालेंगे। वन हंड्रेड सिक्सटीन क्वेश्चन जो है टाइम पूछा गया है। उसके बाद वन हंड्रेड नाइनटीन क्वेश्चन जो है फिजिक्स ऑफ ब्रांच पूछी गई है, प्रॉपर्टीज ऑफ साउंड जो एक्यूस्टिक होता है, तो ये क्वेश्चन भी आपका जो है मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है। उसके बाद one hundred seventeen again J and K reorganisation act पे क्वेश्चन पूछा गया है वन हंड्रेड सेवनटीन। तो उसके बाद आपका Last question that is one hundred twenty question, ये भी इजी क्वेश्चन पूछा गया है। East India Company of the the revolt, तो उस टाइम पे हमारे जो क्या बोलते हैं एम्प्रेस थे इंडिया के, वो कौन थे, राइट। टाइटल जो था वो कौन थे। तो 120 क्वेश्चन में जो था, तो ये क्वेश्चन भी इजी है। तो अब बात करें पेपर की, राइट। तो पेपर मैं आपको बता चुका हूँ ऑलरेडी। तो पेपर का जो लेवल है वो है आपका इजी टू मॉडरेट, ठीक है। क्या है? इजी टू मॉडरेट लेवल का पेपर है। अब इसमें कितना बच्चों का स्कोर होगा, कौन इसमें फिज़िकल के लिए कॉल आएगा, तो वो चीज़ें मैं अभी आपको बताता हूँ विद जो आपकी वैकेंसीज़ हैं। सो ओपन में आपकी है 600 वैकेंसी, राइट। तो ओपन में आपके जो कैंडिडेट आएंगे दैट इज़ 3600। तो ओपन का जिनका स्कोर 70 और 80 के बीच में फॉल कर रहा है, ठीक है, 70 और 80 के बीच में फॉल कर रहा है, तो वो फिज़िकल की तैयारी अभी शुरू करते हैं, राइट। जिनका 70 और 80 के बीच में आ रहा है, और इसके ऊपर जो है वो तो करेंगे ही करेंगे, राइट। फिर उसके बाद बात करते हैं एससी पे। एससी की आपकी जो है 96 वैकेंसी है। तो एससी में जो है आपके 576 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, राइट। फिज़िकल कॉल जो है वो मिलेगी। तो ओपन का मैंने आपको बताया 70 से 80 के बीच में जिनका स्कोर है वो फिज़िकल के लिए तो तैयारी करना शुरू कर दे, राइट। इससे नीचे भी जा सकता है, बट मैं आपको जो है 70 और 80 वालों को कह रहा हूँ कि आप फिज़िकल अपना शुरू कर दें। अब एससी की बात करें तो एससी के जिनके स्कोर आ रहे हैं, आप 60 और 65 के बीच में जिनका स्कोर आ रहा है एससी वालों का, तो वो शुरू कर दे फिज़िकल के लिए। और एसटी की बात अगर हम करेंगे तो अब 12 जो है सात सौ ट्वेल्व हंड्रेड वैकेंसी है, सॉरी वन ट्वेंटी वैकेंसी है, तो 720 कैंडिडेट जो है एसटी का जो है फिज़िकल में बुलाया जाएगा। तो एसटी के जो बच्चे फॉल कर रहे हैं 50 से 55 जिनका स्कोर बन रहा है एसटी में, तो वो भी शुरू कर दें फिज़िकल की तैयारी करना। उसके बाद ओएससी की बात करते हैं, तो ओएससी में जो आपके, तो ओएससी में जो है वो आपके 288 कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। तो ओएससी में जो जिन बच्चों का सॉरी, जिन बच्चों का स्कोर 65 और 70 के बीच में लाई कर रहा है तो वो भी फिज़िकल की तैयारा, तैयारी करना शुरू कर दें। और एएलसी की भी बात करें, जिनके उनके भी एएलसी के जो बच्चे हैं इनके भी 65 और 70 मीन्स कि 60 ले लो, 60 और 70 के बीच में जिनका स्कोर करा है वो भी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। और आरबीआई की बात करें तो आरबीआई की जो वैकेंसी है उनको भी सात एक सौ बीस वैकेंसी है तो 720 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा, राइट। तो 720 में से जिन बच्चों का स्कोर 66 और 70 के बीच में है तो वो भी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दे। उसके बाद बात करते हैं पीएसपी, तो पीएसपी की जो वैकेंसी है वो आपकी है 48 और 288 कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। तो पीएससी, पीएसपी पहाड़ी जो कैंडिडेट हैं इनका भी जो स्कोर अगर लाइक कर रहा है 55 और 60 के बीच में तो ये भी फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दे। अब बात करते हैं ईडब्ल्यूएस, तो ईडब्ल्यूएस की वैकेंसी है 120 और 720 कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा। तो ईडब्ल्यूएस का स्कोर जिनका फॉल कर रहा है सिक्सटी फाइव और 70 के बीच में, तो ये भी जो है फिजिकल की तैयारी करना शुरू करते हैं, राइट। तो इतना ही इसका जो है कट जो है आपका जो है फिजिकल के लिए जाएगा, राइट। तो ये बच्चे सब जो है तैयारी करना, फिजिकल की तैयारी करना शुरू कर दें। और फिजिकल में फिर उसके बाद जो फाइनल कट ऑफ आएगा वो इससे डिफरेंट होगा। ये सिर्फ फिजिकल के लिए आपका कट है, क्योंकि फाइनल जो है कुछ बच्चों का स्कोर जो ज़्यादा होगा वो फिजिकल से बाहर हो सकते हैं और जिनका कम होगा वो अंदर हो सकते हैं, तो वहाँ पे बहुत सारी फ्लक्चुएशन होगी। तो ये अभी सिर्फ बात थी आपकी फ़िज़िकल की, राइट। तो अभी ये जिन बच्चे हैं जिनका भी है ये, तो वो बच्चे जो हैं इनकी तैयारी करना शुरू कर दें, right. So all the very best to all of you and take care, bye.